हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, चटपटा और झटपट बनने वाले नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप सुबह की भाग दौड़ में फटाफट बना सकते हैं। और इसके साथ बनाएंगे एक लाजवाब सा Raita जो इसके टेस्ट को दोगुना कर देगा। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बोल ले लिया है। इसमें दो cup गेहूं का आटा डाल देंगे। इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे। साथ ही एक छोटी चम्मच अजवाइन को हाथ से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे और दो से तीन चम्मच हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ। अब इसमें दो चम्मच देसी घी डाल रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका नॉर्मल आटा लगाकर तैयार करेंगे। आटे को मल करके अच्छे से चिकना कर लेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पर आटे को लगाकर तैयार कर लिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसे ढक करके रख देंगे तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। अब हम गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे। इसमें दो चम्मच oil डाल देंगे और साथ ही इसमें एक चुटकी हींग डाल देंगे और डालेंगे एक छोटी चम्मच धनिया जिसे हमने दरदरा कूटा हुआ है। एक छोटी चम्मच ही सौंफ डाल देंगे दरदरी कुटी हुई और इसे low flame पर हल्का सा इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। अब इसमें आधी छोटी चम्मच कलौंजी डाल देंगे। एक बड़ा चम्मच हरी मिर्च डाल देंगे बारीक कटी हुई। अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं तो हरी मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं। साथ ही इसमें एक छोटी चम्मच अदरक कद्दूकस करके डाल देंगे या फिर बारीक कटा हुआ डाल दीजिए और इन्हें भी low flame पर हल्का सा भून लेंगे इस तरीके से। जब ये भुन गए हैं तो इसमें आधा cup बेसन डाल देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और low flame पर इस तरीके से इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। हमें इसे तब तक भूनना है जब तक इसमें से बढ़िया सी खुशबू नहीं आने लग जाती। ये देखिए, तकरीबन दो से तीन मिनट लगे हैं। बेसन अच्छे से भुन गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है, बढ़िया सी खुशबू आने लग गई है। तो मैं इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज डाल दूंगी जिसे हमने लंबाई में काटा हुआ है। और अब इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही इसमें एक छोटी चम्मच deggi mirch powder डाल देंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर अनारदाना पाउडर भी डाल सकते हैं और या फिर आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। अब इसमें हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ और इसे ढक देंगे। ढककर हम इसे low flame पर बस दो मिनट के लिए पका लेंगे। बीच-बीच में आप इसे इस तरीके से चला लें। ये देखिए, ये जो मिक्सचर है ये तैयार हो चुका है। प्याज हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाने हैं क्योंकि जब हम इसके परांठे बनाएंगे तो उसमें भी प्याज सॉफ्ट हो जाएंगे। अब हम इसे ढक करके चार से पाँच मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये रूम टेम्परेचर पर थोड़ा ठंडा हो जाएगा।
और जब तक ये मिक्सचर ठंडा होगा तब तक हम इसके लिए Raita तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो कड़छी भर के यानी तकरीबन एक कटोरी दही ले ली है और इसे पहले हम इस तरीके से फेंट लेंगे यानी इसे स्मूथ कर लेंगे। अब इसमें एक चौथाई cup कद्दूकस की हुई गाजर डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके लिए तड़का तैयार कर लेंगे जो इसके टेस्ट में चार चांद लगा देगा। तो गैस पर एक छोटा सा तड़का पैन रखेंगे, इसमें एक चम्मच oil डाल देंगे। यहाँ पर आप oil का ही यूज़ करें, घी का यूज़ बिल्कुल ना करें, वरना वो घी जो होता है दही में जम जाता है या फ्रिज में रखने पर जम सकता है। जैसे ही घी अच्छे से गर्म हो गया है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे।
oil जब अच्छे से गर्म हो गया है तो हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, थोड़े से करी पत्ता डाल देंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच deggi mirch powder डाल देंगे और थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये तड़का बन करके तैयार हो गया है और इसके ऊपर ये तड़का डाल देंगे। इस तड़के से इस रायते का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। ये तड़का आप ज़रूर लगाएं इसमें। और ये Raita तैयार हो चुका है। हम इसे फ्रिज में रख देंगे तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। तब तक हम यहाँ पर परांठे बना लेंगे। आटा देखिए हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसमें से एक लोई ले लेंगे, बहुत ज़्यादा बड़ी लोई नहीं लेंगे, जितनी नॉर्मल रोटी के लिए लेते हैं ना बिल्कुल इतनी ही लेनी है। अब इसे थोड़ा सा बेल लेंगे, किनारों से हम इसे थोड़ा पतला रखेंगे और बीच में से थोड़ा सा मोटा रखेंगे इस तरीके से। और अब इसमें हम स्टफिंग रख देंगे। स्टफिंग हम थोड़ी ज़्यादा रखेंगे ताकि बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और ये स्टफिंग जो है बाहर भी नहीं निकलती है।
और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने channel Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
अब इसे चारों तरफ से उठाते हुए इस तरीके से बंद कर दिया है हमने और इसे सूखे आटे से कोट कर लेंगे और अब इसे बेल लेंगे इस तरीके से।
परांठे इतने टेस्टी और चटपटे बनते हैं कि आप इन्हें लंच बॉक्स में तो दे ही सकते हैं या फिर आप इसे सुबह या शाम की चाय के साथ भी खा सकते हैं।
ये देखिए नॉर्मल परांठे की तरह हमने बिल्कुल इसे बेल लिया है और आप इसकी स्टफिंग देख सकते हैं कैसे ऊपर से दिखाई दे रही है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी परांठे बनते हैं। अब हमने यहाँ पर तवा पहले ही गर्म कर लिया है, इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसके ऊपर ये पराठा डाल देंगे। और देखिए जैसे ही नीचे से सिक गया है तो बस इसे पलट देंगे और अब इसके ऊपर की साइड हम एक चम्मच घी डाल देंगे और इसको इस तरीके से हल्का हल्का दबाते हुए अच्छे से गोल्डन कलर आने तक या फिर अच्छे से इसके ऊपर बढ़िया सा कलर नहीं आ जाता तब तक आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेक लें। इसके ऊपर भी घी लगा देंगे और इसे पलट देंगे। ये पराठे इतने टेस्टी बनते हैं कि आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में या फिर हस्बैंड के लंच में दे सकते हैं, शाम की चाय के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और ये देखिए हमारा पराठा बनकर के तैयार हो गया है। इसी तरीके से मैंने यहाँ पर तीन पराठे टोटल बना लिए हैं और अब इसके साथ ये Raita सर्व कर देंगे। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी Raita बनता है ये। और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और ये देखिए, ये मैं आपको पराठा दिखा रही हूँ अंदर से। देखिए कितनी मस्त, कितनी मसालेदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटी स्टफिंग लग रही है। देखने में जितनी बढ़िया लग रही है ना, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है। ये बेसन और प्याज के परांठे बनाने में जितने आसान हैं, खाने में उतने ही ज़्यादा टेस्टी हैं। मतलब देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा। और सुबह की जब ठंडी की सुबह में जब आप इसे खाएंगे ना, तो नाश्ते का मज़ा ही दोगुना हो जाएगा।
फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देख रहे हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ कर के मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.